हेलो मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज मैं बनाऊंगी होली पर बनने वाली स्पेशल जो हम नमकीन बनाते हैं वो हम बनाएंगे kajunamaakpare. और ये इतने क्रिस्पी बनकर तैयार होंगे कि बस आप अगली बार मार्केट से लाना भूल जाएंगे और हमेशा घर में ही बनाकर ट्राई करेंगे। तो चलिए इस होली पर हम अपने क्रिस्पी kajunamaakpare बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर हमने चार कटोरी मैदा ले लिया है। आपको जितना ज़रूरत हो आप उस हिसाब से ले सकते हैं। और चार कटोरी मैदा ले लेंगे, उसमें हम नमक डालेंगे। नमक आप हिसाब से डालें क्योंकि हमें इसका मसाला भी बनाना है। और यहाँ पर हमने दो चम्मच भर के तेल डाल दिया है। और अगर आप इनको कुछ ज़्यादा ही खस्ता बनाना चाहते हैं तो एक चम्मच तेल और डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर इन्हें खस्ता और क्रिस्पी दोनों तरीके का बनाऊंगी, इसलिए यहाँ पर हम थोड़ा घी का कम उपयोग करेंगे। और बस घी डालकर हम इस तरीके से हाथों से पहले मसल लेंगे और मसलने के बाद हम देखेंगे यहाँ पर हमारी जो मैदा है उसकी मतलब अच्छे से ऐसे लड्डू जैसा बनना चाहिए। और जब मैदे में ऐसे लड्डू जैसे बनने लगेगा तो उसके बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर और इसका एक सख्त सा डो बनकर तैयार हो जाएगा। हम यहाँ पर आटे को सॉफ्ट बिल्कुल भी नहीं बनाएंगे और ना ही इसे हम ज़्यादा गूंदेंगे, बस हम इसे हल्का सा ही मतलब गूंदेंगे। देखो इस तरीके से हमें गूंदना है, हमें इसमें ज़्यादा मतलब जोर लगा के नहीं गूंदना है, इसमें ऐसे लेयर जैसी बननी चाहिए, ये देखिए। और बस इसे हम ऐसे करके और इसे बस मात्र दो मिनट के लिए हम साइड में ऐसे ढककर रख देंगे। बस तब तक हम इसके लिए एक पेस्ट जैसा बनाएंगे जो मैदे और रिफाइंड से बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर हमने कटोरी ले ली है और उसमें हम डाल देंगे दो चम्मच मैदा और एक चम्मच मतलब रिफाइंड ऑयल। बस इसे डालकर और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये एक मैदे का पेस्ट जैसा बनकर तैयार हो जाएगा, जो हम जब अपने नमक पारे की बनाएंगे तो उसमें हम लगाएंगे। तो चलिए इसे हम साइड में रख देते हैं और अब हम अपने आटे को देख लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम आटा अपना एक बार फिर से ऐसे अच्छे से मसल लेंगे। बस आपको इसमें ज़्यादा जोर दे के नहीं मसलना है, बिल्कुल हल्के हाथों से ही मसलना है। तो देखिए बस हम इसे मसल कर और इसके हम दो टुकड़े अलग-अलग कर लेंगे।
देखिए, इसमें से हमने दो टुकड़े कर लिए हैं और अब मैं एक मतलब जो टुकड़ा है उसे उठाकर साइड में रख दूँगी और इसमें से हम इसे बीच से काट देंगे और बीच से काटने के बाद इसमें से भी हम चार लोइयाँ काट लेंगे। देखिए, ऐसे हमने मतलब दोनों चार लोइयाँ काट ली हैं और काटने के बाद बस हम ये जो दो लोई हैं इन्हें हम किसी कपड़े से ऐसे ढक कर रख देंगे, जिससे हमारा जो मैदा है वो सूखेगा नहीं। तो चलिए अब हम इन जो हमारी ये दो लोइयाँ हैं इन्हें हम अच्छे से बेल लेंगे। तो देखिए, अब पहले हम इन्हें बेल लेंगे। बेलने के बाद फिर मैं आपको बताऊंगी कि हमें इन्हें इन्हें काजू शेप में कैसे देना है और किस चीज़ से। ये देखिए, यहाँ पर हमारी रोटी भी बेलकर तैयार हो चुकी है। अब हम अपनी इस रोटी में जो हमने पेस्ट बनाकर रखा था ना, उसे हम लगा देंगे अच्छे से चारों तरफ, जिससे हमारी पूरी रोटी में लग जाएगा। हमें इसको बिल्कुल वैसा बनाना है जैसा हम अपना जैसे हम अपने लेयर वाले पराठे बनाते हैं ना, हम इसमें बिल्कुल वैसे ही लेयर जैसी बनाएंगे। हम ऐसे इसमें फिर से घी लगा देंगे, मतलब जो हमने पेस्ट बना कर रखा था उसे हम फिर से लगा देंगे और बस ऐसे लगाने के बाद अब हम इसे फिर से बेल देंगे। और देखिए, हमें फिर से इसे पूड़ी जैसा बेलना है, मतलब रोटी जैसा। हमें इसकी ना मोटाई ना तो ज़्यादा हमें इसकी मोटा रखना है और ना ही ज़्यादा हमें इसे पतला रखना है। हमें इसकी मोटाई बस पूड़ी जैसे रोटी बनाते हैं ना, रोटी से थोड़ी सी हमें ज़्यादा रखनी है। तो देखिए, यहाँ पर हमारी रोटी अच्छे से बिल चुकी है और अब हम क्या करेंगे, इसे काजू शेप देने के लिए जो हमारी दवाई पे ढक्कन होती है ना, दवाई जो होती है, उसी की ढक्कन से हम ऐसे काजू शेप काट कर तैयार कर देंगे। मेरा बेटा तो इसे चंदा मामा बोल रहा था। तो ये देखिए, हमारे चंदा मामा अच्छे से बन चुके हैं और इसी तरीके से हम अपने सारे चंदा मामा बनाकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए, यहाँ पर हमारे सारे चंदा मामा बनकर तैयार हो गए हैं, मतलब kajunamaakpare बनकर तैयार हो गए हैं। और इसी तरीके से हम अपने सारे जो हमारे kajunamaakpare हैं ना, उन्हें भी हम इसी तरीके से काट कर तैयार कर लेंगे। और जब जब तक हमारे kajunamaakpare कट कर तैयार हो रहे हैं, तब तक प्लीज़ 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 अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। तो लीजिए यहाँ पर हमारे सारे नमक पारे बनकर तैयार हो चुके हैं। तो चलिए जो हम, अब हम अपनी जितना मैदा हमारा था उन सभी के सारे नमक पारे बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए सारे नमक पारे बनकर तैयार हो चुके हैं। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई ले ली है, उसमें हम डाल देंगे रिफाइंड ऑयल। आपको जो भी पसंद हो, आप अगर चाहें तो रिफाइंड ऑयल ले लें और चाहें तो आप घी भी ले सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। तो यहाँ पर जो हमारा घी है ना, वो ना तो ज़्यादा ठंडा होना चाहिए और ना ही ज़्यादा गर्म होना चाहिए। तो इसे चेक करने के लिए हम सबसे पहले अपना एक काजू डालेंगे और जो उसमें हल्के से बबल जैसे ऊपर आने लगेंगे तो उसी टाइम हम अपने सारे मतलब थोड़े आधे अपने नमक पारे डाल देंगे और इसे बिल्कुल धीमी आंच पे ही हम फ्राई करेंगे। इसे फ्राई होने में आपको दस मिनट लग जाएंगे, लेकिन अगर आप तेज़ फ्लेम पे इसे फ्राई तो ये जल जाएंगे और इनका टेस्ट बिल्कुल अच्छा नहीं आएगा। तो इसमें हमें करछी नहीं, इस तरीके का अगर चम्मच हो आपके पास, उससे हम इसे हल्के से इस तरीके से हिला देंगे। बस हम इसमें कुछ भी नहीं करेंगे, बस हम इसे ऐसे हल्के से हिला देंगे और हिलाने के बाद हम इसे मतलब फ्राई होने देंगे। हम अपनी आंच को हल्का धीमा कर देंगे और इसे जो हमारे जो नमक पारे जैसे हैं ना, मतलब काजू, ये जितना पकेंगे ना उतने ही ये ऊपर आते जाएंगे। ये देखिए हमारे जो भी हल्के मतलब पक रहे हैं वो हल्के होके ऊपर आते जा रहे हैं, ये देखिए। तो चलिए अब हम इनमें जब तक हमारे नमक पारे फ्राई होंगे तब तक हम एक मसाला तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने कढ़ी पत्ता और भुना जीरा ले लिया है और अब हम इसमें डाल देंगे तीखे के लिए थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ी सी हींग आधा चम्मच जैसा, और ये है हमारे पास होममेड गरम मसाला, इसे भी हम डाल देंगे। और यहाँ पर हम डाल देंगे काला नमक। नमक आप हिसाब से डालना क्योंकि हमने पहले भी डाला था। और आधा चम्मच चाट मसाला और इस मसाले को हम पीस लेंगे। तो ये देखिए हमारा टेस्टी चटपटा सा मसाला बनकर तैयार हो गया है। आप इस मसाले को एक बार ट्राई करना ना, आपको काफ़ी पसंद आएगा। और इसे आप चख कर भी देख लें और देखना कि आपको काफ़ी इसमें नमक काफ़ी है या मतलब कम हो। अगर नमक कम हो तो आप इसमें बढ़ा भी सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारे नमक पारे हल्के से फ्राई हो चुके हैं। अब इन्हें हम इसे चम्मच से ऐसे पलट देंगे।
ये देखिए, हमारे जो काजू हैं ना, उनका हल्का सा कलर चेंज हो गया है। अब आप देखिए, पहले इनका कलर ऐसा था और अब इनका कलर इस तरीके से हो चुका है। तो ये लगभग हमारे जो काजू हैं ना, ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। ये देखिए कितने अच्छे मतलब सुनहरे सुनहरे सिक कर तैयार हुए हैं। बस आपको इसे धीमे ही आंच पर फ्राई करना है, आप इसके आँच को तेज़ ना करें। और एक सबसे ज़रूरी बात कि जब हम फ्राई करके इसे बाहर निकालेंगे ना, तो आप इसे एक ऐसे बर्तन में रखें जैसे भगोना या कोई भी गहरा बर्तन होना चाहिए, उसमें ही हम इसे निकाल देंगे। तो देखिए हमने अपना एक बैच निकाल दिया है और अब हम अपना दूसरा बैच भी मतलब बनाकर तैयार कर लेंगे। तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दिया करें और कमेंट भी कर दिया करें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगती है। और अगर आपको मेरी रेसिपी नहीं अच्छी लगती है तो ये भी कमेंट करके बता दिया करें, तो मैं आपके लिए कुछ मतलब अच्छा बनाने की कोशिश करूँगी। तो देखिए यहाँ पर हमारा दूसरा बैच भी फ्राई हो चुका है, इसे भी हम निकाल देंगे। और अब बस हम इसे गहरे बर्तन में इसलिए निकालने के लिए बोल रहे थे क्योंकि जब हम इसमें मसाला डालेंगे ना, तो ये मसाला हमारे काजुओं पे अच्छे से लगना चाहिए। ये देखिए काजू की हमारी एक एक लेयर एकदम अलग-अलग हो चुकी है। तो यहाँ पर जो हमने अपना मसाला बना कर रखा था उसे भी हम डाल देंगे और इस तरीके से हम ऐसे ऊपर नीचे ऐसे हिला देंगे। और हिलाने के बाद अगर आप इस तरीके से ना हिला पाएँ तो आप ऐसे एक चम्मच ले लें, आप उस चम्मच से भी ऐसे ऊपर नीचे कर सकते हैं। मतलब इसका पूरा है कि आप कुछ भी करें, बस इस तरीके से हमारा जो मसाला है वो काजुओं पे लग जाना चाहिए। और लीजिए हमारे टेस्टी और चटपटे से काजू बनकर तैयार हो चुके हैं। नमक पारे, kajunamakpare. ये देखिए ये कितने क्रिस्पी बनकर तैयार हुए हैं और इसकी आप एक एक लेयर जो है ना वो अलग-अलग दिखाई दे रही है। तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक से एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना। तो चलिए मैं मिलूँगी आपको एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए खाएं पिएं मज़े करें और मेरी वीडियो को लाइक करें। Bye bye.